Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज के हम वीडियो में डिस्कस करेंगे UP पुलिस 49568 भर्ती से रिलेटेड स्पेशली आप सभी के लिए कुछ महत्वपूर्ण सूचना जो कि बहुत ही ज़रूरी है आपका जानना, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स जैसे कि अभी आप देख रहे होंगे आपके मेडिकल प्लस TRAINING से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको दी गई है, प्लस एक नोटिस भी अभी जो है आ, आ, मतलब आपने देखा होगा जो कि बताया जा रहा है कि ये फैक्स नोटिस है, जो कि कौन से कैंडिडेट जाएंगे, कितने कैंडिडेट जाएंगे, इसके बारे में इस नोटिस को बताया गया है। और आप जैसे ही दूसरी नोटिस देखेंगे तो इसमें ये बताया गया है कि जो मेडिकल है, जो चिकित्सा अधिकारियों को नामित किया जाना था वो कर दिया गया है, गठित कर दिया गया है, ठीक है। क्या है पूरी सच्चाई, क्या ये सही है या फिर गलत है, हम सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और ये भी डिस्कस करेंगे कि पहले चरण में कौन जाएगा, किसको मौका मिलेगा, ठीक है। सारी बातें हम इस वीडियो में बहुत सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे बहुत ही अच्छे से, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले देख सकते हैं ये जो आपका नोटिस है ये बहुत ही पुराना है, लगभग 25/7/2020 का ये नोटिस है, ठीक है। और ये आपकी एक फैक्स नोटिस है और अभी जो है ये वायरल हो रहा है। और जैसा कि अभी मान लो इस नोटिस के हिसाब से बोले, और जो RK Vishwakarma जी ने जो अपना मतलब इंटरव्यू में उन्होंने बोला था कि जो आपका मेडिकल है वो पूरी कोशिश रहेगी कि अगस्त में कंडक्ट करा लिया जाएगा, तो कहीं ना कोई कहीं ना कहीं इस नोटिस पर बिलीव करना भी बनता है, क्योंकि देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका सब्जेक्ट क्या है। आप यहाँ देखो कि आरक्षी नागरिक पुलिस एवं आरक्षी पीएससी के पदों पर सीधी भर्ती 2018, वन मिनट, 2018 के अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों में चिकित्सा परीक्षण के संबंध में, चिकित्सा परीक्षण यानी कि आपका मेडिकल प्लस चरित्र सत्यापन के संबंध में ये नोटिस जो है भेजा गया है अधिकारी टू अधिकारी, ठीक है। और इसमें क्या बोला गया है, इसमें क्या बताया गया है, आप यहाँ देख सकते हैं कि के सल, आ, मतलब पुलिस महानिदेशक यहाँ पत्रांक संख्या दिया है, ठीक है। और भर्ती 2018-19, ठीक है, अलीगढ़ पत्रांक, मतलब ये सारा जो है ये दिया है। और इसमें क्या बताया गया है कि आरक्षी नागरिक पुलिस एवं आरक्षी यदि पीएससी के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार अठारह अठारह के अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों में चिकित्सा चिकित्सा परीक्षण हेतु जो है परिषद गठन किया जाता है, ठीक है, जिसमें निम्नलिखित चिकित्सा अधिकारियों को नामित किया गया। ये हाथरस आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, और ये इसमें पूरी इंफॉर्मेशन दी गई है और किसको गठित किया गया है अभी आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ दिया भी गया है। और जो आपको ये अभी नंबर दिख रहा है, अब इस पर आपको कॉल बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ये जो डॉक्टर्स हैं उनका जो है ये नंबर है, तो आपको यहाँ बिल्कुल कॉल नहीं करना है। और ये एक फैक्स नोटिस है, ये आपके लिए नोटिस नहीं होता है, ठीक है। अभी ये जो है इंटरनल काम होता है, उसके बाद से अगर इसे मंजूरी दी जाती है, अगर कहा जाता है हाँ सब कुछ सही है, उसके बाद से आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया जाता है। तो यहाँ पूरी ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो अब आपके बहुत सारे ये कमेंट्स आ रहे थे कि ये सही है या फिर गलत। तो फ्रेंड्स देखो, कहीं ना कहीं अगर हम उनके आ, मतलब इंटरव्यू के अकॉर्डिंग कहें तो कहीं ना कहीं ये नोटिस अभी सही लग रहा है, ठीक है। बाकी अब सारी बातें साफ तभी होंगी जब कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा। लेकिन हाँ, हम इसे पॉजिटिव वे से लेते हैं और हम चाहते हैं, और जैसे कि ये भी आ, मतलब आशा जताई जा रही है कि अगस्त में कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आ सकती है आपके मेडिकल से रिलेटेड, ठीक है। तो अभी इसके मन में, आपके मन में कोई भी जो है आप डाउट्स नहीं रहा होगा इस नोटिस को लेकर, ठीक है। अभी आप इसे सही मानकर चलो, हाँ थोड़ा पुराना है लेकिन कोई नहीं, ठीक है। अभी देखो फ्रेंड, दूसरी नोटिस क्या आई है कि कितने कैंडिडेट जाएंगे, कौन से कैंडिडेट जाएंगे, ये सारी बातें इसमें बोली गई है। तो वो इसमें बहुत सारे कैंडिडेट के डाउट्स भी थे कि ये पुराना हो चुका है, ठीक है, मतलब इसमें डेट्स का कुछ डिफरेंट है। और फ्रेंड्स हाँ, इस नोटिस में कुछ ना कुछ खामियां तो आपको देखने को मिली गई होंगी। और फ्रेंड्स एक बात भी आपको नोटिस करनी चाहिए, जैसे कि जैसे हम अभी जो भी सोच रहे हैं ना, जैसे भी जिस तरीके से, उसी तरीके से हमें कहीं ना कहीं नोटिस भी देखने को मिल रहा है ना। आप खुद सोचो, क्योंकि देखो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं हम ये कह रहे थे कि प्रथम चरण में जो है चौदह हज़ार कैंडिडेट जाएंगे, सिविल के कैंडिडेट जाएंगे, तृतीय चरण में नागरिक पुलिस, तो मतलब इसमें बहुत ही अच्छे से डिटेल्स में दे दिया गया है। अब जैसे ही नीचे आएंगे तो फ्रेंड्स यहाँ आ, मतलब इम्पोर्टेंट बात यहाँ आपके बहुत सारे ये कंक्लूजन थे, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि पूर्व में संयुक्त सचिव गृह पुलिस अनुभाग यहाँ नंबर दिया हुआ है, पत्रांक संख्या, आरक्षी प्रादेशिक आर्म्ड कांस्टेबल के पदों पर सीधी भर्ती 2018 में चयनित अभ्यर्थियों को प्रथम चरण में आरक्षी नागरिक पुलिस एवं द्वितीय चरण में आरक्षी नागरिक पुलिस पीएसी एवं महिला के पदों का आधारभूत परीक्षा कराए जाने की अनुमति प्रदान की गई है। तो यहाँ आपको ध्यान देने वाली बात, मतलब ये आप कह रहे थे कि इसमें बोला गया है कि प्रथम चरण में ओनली आरक्षी नागरिक पुलिस, जबकि ये भी आ, पिछले नोटिस के अकॉर्डिंग बताया गया था कि लगभग 2800 महिलाएं भी जा रही हैं, लेकिन इस नोटिस के अकॉर्डिंग ओनली ये बोला जा रहा है कि द्वितीय चरण में जो है ओनली महिलाएं जाएंगी। तो इसको लेकर अभी आप परेशान हो रहे हो कि क्या है क्या नहीं है।
तो देखो फ्रेंड्स, अभी हम ये कहेंगे आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। और इस नोटिस का जो है मतलब क्या है क्या नहीं है अभी कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई है। लेकिन हाँ, ये भी अगर वो नोटिस अभी पैनल जो है गठित कर दिया गया है, ठीक है, तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं ये नोटिस भी सही होती है और आपकी जो भर्ती है, जो आपका मेडिकल है वो जल्द ही स्टार्ट करा जाएगा। आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। और जो भी कैंडिडेट संयुक्त वरिष्ठ यानी कि जिनका भी जिनका भी मतलब मेरिट ज़्यादा होगा, ठीक है, लगभग ग्यारह हज़ार प्लस कैंडिडेट जाएंगे फ़र्स्ट बैच में, प्लस महिलाएं भी अट्ठाईस सौ होंगी उसमें। और कौन से जाएंगे तो सिंपली जो लगभग ओसी कैटेगरी के पंद्रह हज़ार कैंडिडेट है, ठीक है, जिसमें से लगभग अट्ठाईस सौ तो महिलाएं उसी में से मिल जाएगी, उनको तो बाहर से ढूंढना भी नहीं है, ठीक है। प्लस जो ग्यारह हज़ार प्लस कैंडिडेट हैं वो इसी ओसी कैटेगरी से लिए जाएंगे, जिसमें पर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, ठीक है, पर कैटेगरी के आप खुद देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगर बुलाए जाते हैं तो इसके ही अकॉर्डिंग बुलाए जाएंगे। और रही ये चार चरणों की बात, तो फ्रेंड्स देखो ये आपका तीन चरणों में ही कंप्लीट कराया जाएगा। अभी इस स्थिति को देखकर ये योजना तैयार करा गया है और ये एक फैक्स होता है जो कि चेंज भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं लेना है। अब इम्पोर्टेंट आपके लिए क्या है, पॉइंट नंबर चार, कि ये नोटिस जारी क्यों की गई, क्यों की गई है, किस किसको भेजा गया है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि निर्देशानुसार अनुरोध है कि कृपया उपयुक्त वर्णित तथ्यों को दृष्टिगत रखते हुए वन मिनट, वर्तमान में वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन के सोशल डिस्टेंस के दृष्टिगत उक्त चयनित रिक्रूट आरक्षियों को आधारभूत प्रशिक्षण चार चरणों में कराए जाने हेतु शासकीय अनुमति प्रदान करने का कष्ट करें, ताकि तदनुसार अनुमोदन प्रांत निर्गत किया जा रहा है। तो अभी आप देख सकते हो शासकीय अनुमति प्रदान करने का कष्ट करें, यानी कि अभी चार चरणों को तो मतलब कहा गया और पूछा गया है कि ये जो शासकीय अनुमति है प्रदान करने का कष्ट करें और अनुमोदन प्रांत निर्गत किया जा रहा है, ठीक है। तो अभी जो फ्रेंड्स है ये पुलिस महानिदेशक को अभी ये निर्गत किया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद से इस पर जो है डिसीजन लिया जाएगा कि ये जो योजनाबद्ध तरीका है या सही है या फिर नहीं, तो इस पर भी कुछ चर्चा होंगी। लेकिन हाँ, आपके लिए बहुत ही अच्छी साइन अभी मिल के मिल रही है कि आपका जो पैनल है मेडिकल से रिलेटेड वो गठित हो चुका है, ठीक है। बस अभी आपको अपने मेडिकल पर पूरा ध्यान देना होगा। जो भी कैंडिडेट फ़र्स्ट बैच में जाने वाले हैं जिनका भी मेरिट ज़्यादा है, ठीक है। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में अगर आप चाहो तो एक वीडियो भी सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कर देंगे।
और भी डिटेल्स में, ठीक है। क्योंकि देखो फ्रेंड्स, आपके भर्ती से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन, चाहे छोटी हो या फिर बड़ी, हम सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के थ्रू देते हैं। पुलिस प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप हमारे फेसबुक ग्रुप या फिर टेलीग्राम चैनल या फिर टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप सिंपली वहां से ऐड हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है। अभी आपको सैड बिल्कुल नहीं होना है, खुश रहिए, ठीक है, और अपनी जो तैयारी है वो करते रहिए और जल्द ही इसके बारे में, इससे रिलेटेड आपको ऑफिशियल नोटिस देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care, bye.